नमस्कार दोस्तों, SgAutovlogs के एक फ्रेश वीडियो में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो आज आप जो गाड़ी देख रहे हैं वो है एक्सेंट। वैसे तो ये गाड़ी बंद हो गई है, बट इसका CNG वेरिएंट अभी भी आ रहा है और कंपनी ने इसमें हमें क्या-क्या ऑफ़र किया है ये सब हम ये सब हम आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। तो बात करते हैं इसकी हेडलैम्प के बारे में। तो दोस्तों इसमें हमें नॉर्मल हेलोजन हेडलैम्प ही देखने को मिलेगी, कोई और नीचे की साइड में कोई भी फॉग लैम्प वगैरह ऑफर नहीं की गई है, ना ही हम इसे आफ्टर मार्केट लगवा सकते हैं। बात करते हैं इसके सेंटर की, तो सेंटर में हमें बड़ी सी रेडिएटर ग्रिल ऑफर की गई है जो कि पियानो ब्लैक फिनिश में दी गई है। उसके सेंटर में Hyundai का लोगो है जो कि क्रोम गार्निश के साथ दिया गया है, जो कि काफ़ी प्यारा लग रहा है देखने में। बात करें अगर डीआरएल या प्रोजेक्टर हेडलैम्प वगैरह की, तो ऐसा कुछ भी हमें इस गाड़ी में नहीं दिया गया है। अब हम बात करते हैं इसके साइड प्रोफाइल के बारे में। तो साइड में हमें टर्न इंडिकेटर फेंडर पर दिया गया है, ORVM पर नहीं दिया गया और ORVM हमें रफ ब्लैक फिनिश में ही दिया गया है। साथ में डोर हैंडल भी रफ ब्लैक फिनिश में ही देखने को मिलेंगे, इनमें बॉडी कलर नहीं दिए गए हैं। अब बात करते हैं हम टायरों के बारे में। तो इस गाड़ी में हमें नॉर्मल 14 इंच के स्टील रिम ऑफर किए गए हैं। उसके सेंटर में Hyundai का लोगो है। इसमें हमें कोई भी अलॉय व्हील वगैरह नहीं मिलेंगे देखने को, और अलॉय व्हील तो छोड़िए, इसमें हमें व्हील कैप भी कंपनी की तरफ से ऑफर नहीं किए गए हैं, यह हमें अलग से एसेसरीज में लेने पड़ेंगे। फ्रंट विंडशील्ड पर आपको CNG की स्टिकर देखने को मिल जाएगा और 80 के एम पी का स्पीड लिमिटर का बैजिंग भी आपको देखने को मिल जाएगी, क्योंकि इस गाड़ी को आप 80 किलोमीटर की स्पीड से ज़्यादा नहीं चला पाएंगे, इसमें लिमिटर लगाया गया है। अब बात करते हैं इसके रियर प्रोफाइल के बारे में। तो यहाँ पर आप पेट्रोल फिल करवा सकते हैं इसमें, और उसके पीछे CNG फिल करवाने के लिए अलग से वाल दिया गया है, आपको पेट्रोल का वाल खोलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बात करें बूट की, तो बूट पर आपको Xcent Prime की बैजिंग देखने को मिल जाएगी, Hyundai का लोगो देखने को मिल जाएगा और एक बड़ी सी क्रोम गार्निश देखने को मिल जाएगी, जो कि दोनों टेल लाइट को आपस में कनेक्ट करती हुई दिख रही है। और बात करें टेल लाइट की, तो टेल लाइट आपको नॉर्मल हेलोजन ही मिलने वाली है, इसमें कोई भी LED वगैरह देखने को नहीं मिलेगी आपको। और बात करें नीचे के बम्पर की, तो नीचे के बम्पर पर आपको 4 पार्किंग सेंसर मिलने वाले हैं, उसके नीचे रिफ्लेक्टर मिल जाएंगे, जिन पर रफ ब्लैक फिनिश के साथ एक फिनिशिंग दी गई है, जो कि ये दोनों रिफ्लेक्टर को आपस में जोड़ रही है। ये काफ़ी अच्छा और प्यारा लग रहा है। बात करें इसके रियर विंडशील्ड की, तो रियर विंडशील्ड पर आपको CNG की बैजिंग मिल जाएगी। एंटीना आपको इस गाड़ी में नहीं मिलने वाला है और इसमें आपको हाई माउंट स्टॉप लैम्प देखने को मिल जाएगी। बाकी विंडशील्ड पर आपको कोई भी रियर वाइपर, डिफॉगर वगैरह कुछ भी ऐसा देखने को नहीं मिलेगा, नॉर्मल विंडशील्ड है।
और ओवरऑल एक्सटीरियर लुक कुछ ऐसा दिखता है इस गाड़ी का। अब हम बात करते हैं इसके इंटीरियर के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसके फ्रंट डोर की। तो फ्रंट डोर पर हमें फ्रंट की दो पावर विंडो मिल जाएंगी और ओवरऑल जो डोर का लुक है वो आपको डुअल टोन कलर में दिया गया है, ब्लैक और बीज, जो कि काफ़ी प्यारा लग रहा है। और बात करें इसके हैंडल, डोर हैंडल वगैरह की, तो वो आपको रफ ब्लैक फिनिश में ही देखने को मिलेंगे। और इसमें फ्रंट की जो दो पावर विंडो हैं वो भी आपको रफ ब्लैक फिनिश में ही मिलेंगी। और नीचे की साइड में आपको एक बोतल होल्डर मिल जाएगा और डॉक्यूमेंट होल्डर भी मिल जाएगा और एक स्पीकर की प्लेसमेंट भी देखने को मिल जाएगी। और ये जो डूडल देख रहे हैं इससे आप ओ आर वी एम को सेट कर सकते हैं। ये काफ़ी प्यारी चीज़ लग रही है।
अब हम बात करते हैं इसकी सीट के बारे में। तो सीट आपको फिक्स हेडरेस्ट के साथ ऑफर की गई है, बट इन सीट्स की कुशनिंग वगैरह काफ़ी अच्छी है और ये बैठने में काफ़ी आरामदायक हैं। और इन सीट्स को आप रिक्लाइन एंगल पर और आगे पीछे सेट कर सकते हैं। नीचे की साइड में आप फ्यूल लीवर और बूट को ओपन करने का लीवर देख सकते हैं। बात करें डैशबोर्ड की, तो डैशबोर्ड पर यहाँ पर आपको CNG में कन्वर्ट करने का ऑप्शन बटन यहाँ पर मिलेगा। उसके बगल में आपको हेडलाइट लेवल करने का स्विच मिल जाएगा। और बात करें एसी वेंट्स की, तो वो आपको राउंड शेप में मिलने वाली हैं। बात करें अब स्टीयरिंग की, तो स्टीयरिंग भी आपको राउंड शेप में ही देखने को मिलेगा। ये जो आप बटन आप देख रहे हैं ये ऑडोमीटर के हैं, इनको आप इस इन बटन से आप ऑडोमीटर सेट कर सकते हैं। स्टीयरिंग के सेंटर में Hyundai का लोगो, नीचे एयरबैग की बैजिंग। और बात करें अब चाबी की, तो इस गाड़ी में आपको एक रिमोट की मिलने वाली है और एक की आपको नॉर्मल मिलेगी। रिमोट की में आप लॉक का लॉक और अनलॉक का बटन मिल जाएगा। पीछे की साइड में Hyundai का लोगो और एक सादा चाबी मिलने वाली है। तो इस गाड़ी में आपको सेंट्रल लॉक भी मिलने वाला है। तो इतने फीचर बेस मॉडल में होना काफ़ी अच्छी बात है कंपनी की तरफ से। अब हम इसके अंदर चलकर देखते हैं कि अंदर हमें क्या-क्या ऑफर किया गया है। स्टीयरिंग के बारे में मैंने आपको बता दिया है।
स्टीयरिंग के दोनों साइड आपको वाइपर कंट्रोल्स और हेडलाइट के कंट्रोल्स देखने को मिल जाएंगे। अब हम बात करते हैं इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के बारे में। तो ये आपको फुल्ली एनालॉग मिलने वाला है। इसमें आपको 200 की स्पीड मिल जाएगी ऑडोमीटर की और 8000 आरपीएम का मीटर भी मिलने वाला है। और इसमें आपको टेम्परेचर मीटर और पेट्रोल का फ्यूल मीटर MID में देखने को मिलेगा। और नीचे एक छोटी सी डिस्प्ले दी गई है जिसमें आपको किलोमीटर रेंज वगैरह और टाइम वगैरह सारी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी और सारी वार्निंग लाइट्स वगैरह आपको इस MID में देखने को मिल जाएगी।
अब हम बात करते हैं इसके सेंटर कंसोल के बारे में।
तो सेंटर में हमें कोई भी इंफोटेनमेंट सिस्टम वगैरह ऑफर नहीं किया गया है। ये हमें अलग से एसेसरीज में लगवाना पड़ेगा। इसके दोनों तरफ आपको एसी के वेंट्स मिल जाएंगे राउंड शेप में और नीचे की साइड में हज़ार्ड लैंप का स्विच मिल जाएगा। बात करें एसी वेंट एसी की, तो इस गाड़ी में आपको मैनुअल एसी देखने को मिलेगा, ऑटोमेटिक नहीं है। और नीचे की साइड में एक स्पेस मिल जाएगा जिसमें आप मोबाइल वगैरह रख सकते हैं। ट्वेल्व वाट का चार्जिंग सॉकेट मिल जाएगा देखने को। और बात करें इस गियर बॉक्स की तो इसमें इस गाड़ी में आपको five speed manual gear box offer किया गया है। इसके चारों तरफ आपको बीज कलर की फिनिशिंग देखने को मिल जाएगी। और डैशबोर्ड की बात करें तो डैशबोर्ड भी आपको ड्यूल टोन कलर में ऑफर किया गया है, जो कि देखने में काफ़ी प्यारा लग रहा है। और बात करें सनशेड्स की तो आपको इसमें आपको नॉर्मल सनशेड दे दिए गए हैं। इसमें कोई भी वैनिटी वगैरह देखने को नहीं मिलेगा दोनों साइड। और बात करें आईआरवीएम की तो आईआरवीएम भी आपको नॉर्मल ही मिलेगा, एडजस्ट करने वाला आईआरवीएम आपको इस गाड़ी में नहीं मिलने वाला है। ऑटो डिमर वगैरह ऐसा कोई भी फीचर इसमें नहीं दिया गया है। और बात करें डोर एंड ग्रैब हैंडल की तो वो भी आपको नॉर्मल ही दिया गया है। और गियर बॉक्स के नीचे एक बोतल होल्डर और एक कप होल्डर ऑफर किया गया है। और हैंड ब्रेक आपको नॉर्मल रफ ब्लैक फिनिश में ही दिया गया है। उसके साइड में कॉइन वगैरह रखने का थोड़ा सा जगह दी गई है। और पीछे की साइड में एक कप होल्डर भी आप बोल सकते हैं पीछे वाले पैसेंजर्स के लिए वो दिया गया है। और ये जो आप देख रहे हैं ये फायर फायर एक्सटिंग्विशर, क्योंकि ये CNG गाड़ी है तो ये आपको हर CNG गाड़ी में ऑफर किया जाता है। इस गाड़ी में ये पैसेंजर साइड सीट के नीचे प्लेस किया गया है। तो ओवरऑल लुक कुछ ऐसी है इस गाड़ी की। और आप डैशबोर्ड के नीचे ये जो देख रहे हैं आप, यह है फ्यूज़ बॉक्स, और उसके नीचे बोनट हुड ओपन करने का लीवर दिया गया है। बात करते हैं अब रियर डोर के बारे में तो रियर डोर पर आपको नॉर्मल विंडो डाउन करने का लीवर मिलेगा और ग्रैब हैंडल आपको रब ब्लैक फिनिश में ही देखने को मिलेगा। बाकी रियर डोर आपको ड्यूल टोन कलर में ही मिलेगी आगे वाली की तरह, बीज और ब्लैक। नीचे की साइड में एक बोतल होल्डर और कुछ स्पेस दिया गया है और एक स्पीकर की प्लेसमेंट भी रियर डोर पर आपको देखने को मिल जाएगी। बात करें सीट की तो सी रियर वाली सीट आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट के साथ ऑफर की गई है, जिनकी कुशनिंग वगैरह काफ़ी अच्छी है। और सीट के सेंटर में आपको एक आर्म रेस्ट भी देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। और ये आर्म रेस्ट मैं अभी खोल नहीं पा रहा हूँ कि इस पर अभी पॉलीथीन लगाई गई है, इसलिए मैं इसे खोल नहीं पा रहा हूँ। वैसे आप देख सकते हैं, आपको दिख रही होगी इसमें आर्म रेस्ट लगाई गई है, ये देखिए। और बीच में भी आपको एक छोटा सा हेड रेस्ट देखने को मिल जाएगा, तो ताकि इसमें आप तीन लोग आराम से सफ़र कर पाएँ। और मैं आपको इस गाड़ी में बैठकर ज़रूर दिखाता अगर इसमें मैट डले हुए होते, क्योंकि इस गाड़ी में नीचे मैट डले हुए नहीं है, सीधा कंबल ही बिछा हुआ है, इसलिए मैं इस गाड़ी में बैठ नहीं रहा हूँ क्योंकि मेरे शूज़ थोड़े से गंदे हैं। ताकि अगर मैं बैठूंगा तो ये शूज़, ये गाड़ी गंदी हो जाएगी और मैं ऐसा नहीं चाहता कि गाड़ी गंदी हो। तो इस चीज़ की मैं आपको श्योरिटी देता हूँ कि इस गाड़ी में आपको नी रूम वगैरह, हेड रूम वगैरह काफ़ी अच्छा मिलने वाला है। तो आपको इस गाड़ी में तीन लोगों को पीछे बैठकर ड्राइव करने में, सफ़र करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। और पीछे से डैशबोर्ड का लुक कुछ ऐसा दिखता है, आप चेकआउट कर सकते हैं। और बात करें रूम लाइट की तो वो आपको सेंटर में देखने को मिलेगी, एक ही रूम लाइट है पूरी गाड़ी में। कोई बात नहीं, इतना तो चलता ही है, कोई इशू नहीं है इतना। तो ये था कुछ इंटीरियर लुक ऐसा, आप चेकआउट कर सकते हैं।
अब मैं आपको बूट खोल कर दिखाने वाला हूँ कि हमें बूट में कंपनी ने क्या क्या दिया है। तो कुछ इस प्रकार से इसका बूट ओपन हो जाता है। तो बूट ओपन करके देखिए, इसमें आपको 14 किलो का सीएनजी सिलेंडर मिलने वाला है कंपनी की तरफ से, जिसकी फिनिशिंग आप देख सकते हैं काफ़ी फिट एंड फाइन है। और सिलेंडर लगाने के बाद भी इस गाड़ी में आपको काफ़ी अच्छा खासा स्पेस मिलने वाला है। बात करें इसके कंपटीटर गाड़ियों के बारे में तो उसमें उन गाड़ियों से ज़्यादा इस गाड़ी में आपको स्पेस मिलेगा। बात करें इसके स्पेयर व्हील की तो इस, इसका स्पेयर व्हील आपको तेरह इंच का मिलने वाला है, जो कि स्टील रिम ही है। तो आप चेकआउट कर सकते हैं, इसमें अपनी कंपटीटर से ज़्यादा इस गाड़ी में आपको स्पेस मिलने वाला है। बाकी सारी Sedan car से जो जो भी CNG में आती हैं, मैं नाम नहीं ले सकता उनका। तो आप चेकआउट कर सकते हैं कि आपको कौन सी गाड़ी लेनी चाहिए स्पेस के मामले में। तो दोस्तों ये थी Hyundai की Xcent Prime। आपको ये गाड़ी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, और हो सके तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना दोस्तों। तो दोस्तों ये था Hyundai Xcent का प्राइम मॉडल, जो कि ज़्यादातर लोग अपने कमर्शियल पर्पज़ के लिए ही लेते हैं, बट आप इसे पर्सनल यूज़ के लिए भी ले सकते हैं। बस इस गाड़ी में 80 के एम पी एच का स्पीड लिमिटर लगा हुआ है, मतलब आप इस गाड़ी को 80 किलोमीटर की स्पीड से ज़्यादा नहीं चला पाएंगे। और ये एक अच्छी चीज़ भी है, हमारे इंडियन रोड्स 80 से ऊपर की स्पीड के लिए बने हुए भी नहीं है। तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि आप 80 के एम पी एच तक की ही गाड़ी चलाएं, तो आप अपना और अपने परिवार का ध्यान रख पाएंगे और सेफ रहेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आपसे ऐसे ही किसी अगली वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।